Hello friends, welcome to Trendline Stocks. तो दो दिन की तेजी के बाद में आज वीक के लास्ट ट्रेडिंग सेशन पर वो तेजी रुकती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि ग्लोबल मार्केट से कुछ ऐसे इंडिकेशंस मिले हैं देर रात, पिछली रात की मैं बात करूं, जो मार्केट्स को नेगेटिव टर्न आउट कराने की कोशिश कर रहे हैं। बट एक्चुअली में उसका असर कितनी देर तक रहेगा, कितने दिनों तक रहेगा, वो ज्यादा जानकारी हम लोग निफ्टी की वीडियो में संडे वाली शाम को लेंगे, क्योंकि आज फ्राइडे और कल हमारे मार्केट्स रहेंगे क्लोज। चलिए, तो INDIAN HOTELS कंपनी लिमिटेड के ऊपर मेरे पास रिक्वेस्ट आ रही थी कि इसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊं, एक टेक्निकल लुकअप दूं इसके अंदर, तो मैं यहां पर देखिए इस वीडियो में वही चीज आपको बताने जा रहा हूं। The Indian Hotels Company Limited Tata group से बिलोंग करती है, एक बहुत ही अच्छी और जानी मानी कंपनी है ये। हालांकि जितना पेन के अंदर ये पूरा सेक्टर रहा है कोविड टाइम्स से लेके और अभी तक, उतना शायद कोई और नहीं रहा। मतलब जितनी भी हॉस्पिटैलिटी की जो इंडस्ट्रीज हैं, चाहे वो आप पीवीआर जैसे स्टॉक्स ले लीजिए, होटल इंडस्ट्रीज ले लीजिए, टूर एंड ट्रैवल की इंडस्ट्रीज ले लीजिए, ये सबसे ज्यादा बैड हिट वाले सेक्टर्स थे। अब यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर एक रिवाइवल हो रहा है। अब देखिए, जब भी किसी चीज के अंदर बहुत ज्यादा गिरावट के बाद रिवाइवल होता है ना, वो बहुत तेजी से आता है। इतनी तेजी से आता है कि कई बार हम लोग उसको एंटिसिपेट नहीं कर पाते कि उसकी तेजी कहां तक बरकरार रह सकती है, क्योंकि जाहिर सी बात है कि जब बहुत तेजी से ऊपर की तरफ जाएगा कोई स्टॉक तो फिर उसके अंदर गिरावट भी हो सकती है। तो इसलिए हमें विजन क्लियर रखना बहुत ज्यादा जरूरी है कि medium term to long term का क्या विजन है and short term to medium term का क्या विजन है, उसके बेसिस पर हम लोग जो है ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अब बात रही देखिए ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव की, the Indian Hotels Company Limited में क्या हो सकता है, मैं आपको दिखाना चाहता हूं। सबसे पहले इसके स्टैट्स देख लेते हैं, फिर चार्ट्स के ऊपर थोड़ा डिटेल में चर्चा करेंगे। टू सिक्सटी रुपीज के ऊपर इसका 52 वीक हाई है थर्टींथ ऑफ अप्रैल 2022 का, यानी कि आज से ठीक नौ दस दिन पहले इसने अपना 52 वीक हाई लगाया है। एंड 91 रुपीज का 52 वीक लो है जो पिछले साल 22 अप्रैल का था, यानी कि आज के ही दिन पिछले साल इसने 52 वीक लो लगाया था। फिलहाल की सिचुएशन क्या चल रही है, 33% के आसपास डिलीवरी परसेंटेज इस वक्त चल रही है। हालांकि मार्केट का केवल आधा सेशन अभी हुआ है, 12:30 बजे, और अभी और आधा सेशन बचा हुआ है, तो वहां पर किस टाइप की डिलीवरी पोजीशंस आएंगी वो चीज आपको नोटिफाई करनी है, तो वो जरूर कीजिएगा अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं। तो देखिए, मैं आगे लेके चलता हूं इस वीडियो के अंदर हम लोग थोड़ा सा और डिस्कशन करते हैं, लेकिन मैं आपसे एक चीज ब्रॉडर वे में कहना चाहूंगा कि जितने भी लोग स्टॉक मार्केट में अभी बिल्कुल नए नए उतरे हैं, उनको एक चीज समझनी चाहिए कि वो एक दिन का व्यू बना के मार्केट के अंदर कभी भी काम ना करें।
कभी भी आप कोई चीज देख रहे हैं वीडियो के अंदर, मैं आपको बता रहा हूं कि इस स्टॉक के अंदर ये पैटर्न डेवलप्ड है तो आने वाले टाइम में ये गिर सकता है। It means ये नहीं है कि वो अगले दिन ही गिर जाएगा। थोड़ा सा आपको अपने माइंड को ब्रॉडर व्यू लेते हुए थोड़ा सा आगे का पर्सपेक्टिव देखना होता है, क्योंकि स्टॉक मार्केट में कई बार जो इंपैक्ट होता है वो एकदम इमीडिएटली नहीं आता, थोड़े टाइम बाद आता है। जैसे एचसीएल टेक की बात मैं करूं, कल मैंने एचसीएल टेक का चार्ट पैटर्न आपको दिखाया था, नेगेटिव चार्ट पैटर्न था। इसके अंदर केवल एक इवेंट ड्यू था कि इसके रिजल्ट आने थे, देर रात इसके रिजल्ट भी आए एंड रिजल्ट अच्छे भी नहीं आए। और हुआ क्या है, सरप्राइजिंगली एचसीएल टेक आज बहुत तेजी के साथ में तीन परसेंट तक की तेजी में दिखाते हुए दिखाई दिया स्टॉक मार्केट पे। तो बिल्कुल ऑल टुगेदर अपोजिट। टीसीएस के रिजल्ट बुरे आए तो वो गिर गया, इंफोसिस के रिजल्ट बुरे आए वो गिर गया, लेकिन एचसीएल टेक के रिजल्ट बुरे आए वो उठ गया, वो बेसिकली चढ़ गया ऊपर की तरफ। तो ये जो अनिश्चितता है मार्केट्स के अंदर, ये कभी भी कोई प्रिडिक्ट नहीं कर सकता। बट it means ये नहीं है कि उसका पैटर्न जो है एकदम से पॉजिटिव हो गया। उसका पैटर्न क्यों नेगेटिव है वो उसके उसका लॉजिक मैंने दिया, उसका रीजन मैंने दिया उस वीडियो के अंदर, आपको वो देखना चाहिए। तो मेरा सिर्फ ये मानना है कि आपको स्टॉक मार्केट में थोड़ा सा बड़ा व्यू लेके चलना है, ना कि घंटे भर का व्यू, ना कि एक दिन का व्यू या फिर एक हफ्ते के व्यू के साथ आपको चलना चाहिए। तो आप थोड़ा सा ज्यादा टाइम तक मार्केट में टिके रह सकते हैं, प्रॉफिट कमाने की जो बेसिकली कैपेबिलिटीज अपने अंदर डेवलप कर सकते हैं। अब सिचुएशन क्या है, INDIAN HOTELS कंपनी लिमिटेड के अंदर एक इवेंट ड्यू है और वो इवेंट आ रहा है 27 अप्रैल 2022 को। इनके रिजल्ट्स हैं और साथ में कंपनी लिख रही है कि recommendation of dividend for the financial year 2021-2022 if any. हालांकि ये कंपनी बहुत ज्यादा बुरी हालत में थी, लेकिन फिर भी अगर देखिए कंपनी ये चीज कह रही है कि रिकमेंडेशन दी जा सकती है, अगर कोई DIVIDEND हुआ तो आपको मिलेगा। तो देखते हैं, वो एक बोनस होगा हमारे लिए। फिलहाल क्या स्थिति है मैं आपको दिखाता हूं। देखिए यहां पर अच्छे रिजल्ट आने की वजह से, क्योंकि पिछले क्वार्टर में काफी ज्यादा टूर एंड ट्रैवलिज्म हमने बढ़ते हुए देखा है as compare to previous quarters and previous years. तो यहां पर एक एंटिसिपेशन किया जा रहा है कि एटलीस्ट ये लोग जो है अपने लॉस को कम करते हुए दिखाई देंगे, इनके वॉल्यूम्स बढ़ते हुए दिखाई देंगे एंड कैपेसिटी जो है वो काफी हद तक 70, 80, 90% तक पहुंचती हुई दिखाई देगी, कैपेसिटी यूटिलाइजेशन जिसको हम लोग बोलते हैं। तो उसी का एंटिसिपेशन है कि इस स्टॉक ने देखिए इन बेस लेवल से यहां पर एक बेस बनाया तकरीबन एक सौ अस्सी रुपए के आसपास और फिर उसके बाद में एक स्ट्रेट फॉरवर्ड रैली करके दिखाई है। हालांकि यहां पर अगर आप पोजीशंस देख रहे हैं तो अच्छी क्यों आ रही है, क्योंकि यहां पर आपको higher highs and higher lows की पोजीशंस दिखाई दे रही हैं। और चार्ट पैटर्न स्ट्रांग या अच्छा क्यों दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये टाइमली एक बेस भी बना रहा है, टाइमली बेसिकली यहां पर एक सपोर्ट ले रहा है, हॉल्ट ले रहा है। तो ये सिचुएशन जो है ये पॉजिटिव आती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि अगर ये स्ट्रेट लाइन में ऊपर बढ़ता तो मैं कभी भी आपको ये चीज नहीं कहता कि इस स्टॉक के अंदर आप पैसा लगाइए। तो फिलहाल कोई चार्ट पैटर्न यहां पर ऐसा डेवलप नहीं है जिसको मैं कह सकूं कि ये नेगेटिव साइड में जाने को तैयार है। एक ये जो लाइन मैंने यहां पर बनाई है इसको आप सपोर्ट की लाइन मार्क कर लीजिए, अगर ये इसके नीचे निकलता है तो डेफिनेटली हम लोग यहां से एग्जिट लेंगे, अदरवाइज देखिए ऊपर की तरफ जाके नीचे आ रहा है तो ये केवल एक कूल डाउन पीरियड है, एक आ, मैं ये कह सकता हूं कि थोड़ा सा अपने आप को कूल ऑफ कर रहा है और उसके बाद में एक अच्छी खासी तेजी दिखा सकता है। तो फिलहाल की सिचुएशन क्या है, 244 या 245 के आसपास इसका करंट मार्केट प्राइस चल रहा है एंड यहां से हम लोग एनालिसिस करेंगे कि क्या कुछ पोजीशंस बनती हुई दिखाई दे रही हैं। तो शॉर्टर टर्म के लिए, शॉर्टर टर्म की मैं बात कर रहा हूं, यहां पर एक पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है और अगर ये अपने प्रीवियस हाई को, ये जहां पर इसने हाई लगाया है थर्टीन्थ ऑफ अप्रैल को, इनको क्रॉस कर देता है तो डेफिनेटली एक नए लेवल्स पर जा सकता है। तो आपके पास में एक सप्लाई जोन क्रिएटेड है 261 के ऊपर, ये सप्लाई जोन है और इस सप्लाई जोन को आप रेजिस्टेंस का नाम भी दे सकते हैं। तो यानी कि अगर आप एक शॉर्टर टर्म के ट्रेडर हो तो 260 के टारगेट के लिए डेफिनेटली इस स्टॉक में पोजीशंस बनाई जा सकती हैं और इस लाइन के ठीक नीचे यानी कि 235 के आसपास का आपको स्टॉप लॉस लगा के ये पोजीशंस आप नहीं क्रिएट कर सकते हैं TATA I mean इस इंडियन होटल कंपनी लिमिटेड के अंदर। अब देखिए क्या सिचुएशन है, थोड़ा आरएसआई के हिसाब से भी देख लें, बाकी सारी चीजों के हिसाब से भी देख लेते हैं। तो देखिए ये मैं यहां पर आपको मार्क करने की कोशिश कर रहा हूं, 60 के लेवल पर एग्जैक्टली इसका आरएसआई आता हुआ दिखाई दे रहा है। आज बहुत ज्यादा तेजी इस स्टॉक के अंदर फिलहाल नहीं दिखाई दे रही है, तो इसलिए इसका जो आरएसआई वो भी फ्लैटन होने की कोशिश कर रहा है। तो यहां पर 27 तारीख को जो इवेंट है, 27 अप्रैल को, तब तक का मोमेंटम आपको अच्छी तरह देखने को मिलेगा स्टॉक के अंदर, यानी कि तब तक स्टॉक ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दे सकता है। और उसी पर्टिकुलर मोमेंटम के अंदर, उसी पर्टिकुलर ड्यूरेशन के अंदर मुझे लगता है ये एक बार फिर से 260 के लेवल को हासिल कर सकता है। तो इस बार डेफिनेटली आपको यहां पर एक पोजीशंस बना के यहां पर आपको अपना प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। टारगेट जो है 260 के यहां पर प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, क्योंकि इसके रिजल्ट आने के बाद में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। हाँ, अगर ये इसको डिसाइसिवली क्रॉस करे ऊपर की तरफ तो डेफिनेटली हम लोग वॉल्यूम्स के साथ में इसको कंपेयर करके इसके अंदर एक अगला व्यू बना सकते हैं, क्योंकि फिलहाल हमने देखा इसके वॉल्यूम्स काफी ज्यादा कम हो चुके हैं। तो वॉल्यूम्स कम है इसलिए वोलैटिलिटी आपको ज्यादा देखने को मिलेगी। जब भी वॉल्यूम्स कम होते हैं वोलैटिलिटी इंक्रीज हो जाती है, क्योंकि लिक्विड स्टॉक नहीं रह पाता उतना प्रीवियस कंडीशंस के हिसाब से। तो इसके अंदर लिक्विडिटी जनरेट हो तब डेफिनेटली हम लोग थोड़ा सा रिस्क फ्री इसके अंदर ट्रेड ले सकते हैं। बट टिल then मैंने आपको स्टॉप लॉस एंड टारगेट इसके अंदर बता दिए। आप थोड़ा सा इसका ब्रॉडर पिक्चर की तरफ चलें तो ब्रॉडर पिक्चर में मैं अगर आपको वीकली चार्ट्स के ऊपर लेके चलूं तो यहां पर क्या सिचुएशन है। लास्ट वीक आप देखिए यहां पर एक इसने टॉप बनाया, पीक बनाया 261 रुपीस के आसपास, जो इसका 52 वीक हाई भी है, ये हमने अभी देखा भी है, ठीक है, 252 वीक हाई है। और आप देखिए 180 रुपीस के लेवल से, 180 रुपए के लेवल से ये स्ट्रेट फॉरवर्ड ऊपर की तरफ चलता जा रहा है। बहुत ही ज्यादा कम एंगल है, अगर आप ये देखें ये एंगल बहुत ज्यादा एक्यूट है, इसलिए मुझे डर लग रहा है कि हो सकता है इसके बाद में गिरावट इसके अंदर देखने को मिले वीक टू वीक बेसिस पर। फाइन। और लास्ट वीक की कैंडल क्या है, एक डोजी कैंडल है, और डोजी कैंडल एक नेगेटिव कैंडल होती है, यानी कि एक इंडिसाइसिवनेस तो जरूर होती है, लेकिन इससे प्रीवियस जो ट्रेंड रहा है उसको वो रिवर्स करा देती है, जिसका हम लोग आज एक देख भी रहे एग्जाम्पल की आज की जो कैंडल है, यानी कि इस वीक की जो कैंडल आज एंड हो रही है वो प्रीवियस वीक के ओपन एंड क्लोज से नीचे ही ओपन एंड क्लोज हो रही है। तो यहां पर एक निगेटिविटी टर्न आउट होने लगी है, एक धीरे धीरे निगेटिविटी पैन आउट हो रही है, ये आप कह सकते हैं। तो अब इस सिचुएशन में आपको एक देखना है कि कौन से वो लेवल्स हैं जो इसके लिए एक सपोर्ट का काम करेंगे। फाइन, कौन से वो लेवल्स हैं जहां पर इसको सपोर्ट मिल सकता है। तो इसी चार्ट से हम लोग क्या देखेंगे, इसी चार्ट पर हम लोग इसके अंदर फिबोनाची रिट्रेसमेंट लगाएंगे एंड रिसेंट का जो मेजर स्विंग लो है वहां से लेके एंड इसके अभी तक का जो ये देखिए हाई लेवल इसने क्रिएट किए हैं यहां पर, यहां तक हम इसके अंदर ये पोजीशंस बनाने की कोशिश करेंगे। इनफैक्ट ये रिट्रेसमेंट जोन लगाने की कोशिश करेंगे तो आपको दिखाई देगा क्या, इसको थोड़ा सा एक्सटेंड में कर देता हूं, देखिए यहां तक पे। तो ये एक्सटेंड में कर दिया तो मुझे ये चीज दिखाई दे रही है 78.6% का जो रिट्रेसमेंट है, यानी कि सपोर्ट लेवल है, वो 242 रुपीस के आसपास आ रहे हैं। देखिए यहां पर ये 242 रुपीस के आसपास आ रहा है। तो अगर ये 242 रुपीस को वीकली बेसिस पर नीचे की तरफ क्रॉस करे, यानी कि आज लास्ट ट्रेडिंग सेशन है, अगर 242 के नीचे इसने क्रॉस किया तो फिर देखिए यहां पर एक बेरिश ट्रेंड आपको देखने को मिल सकता है वीकली टू वीकली बेसिस पर। अदरवाइज अगर 242 के ऊपर की क्लोजिंग आती है तो मैं कह सकता हूं कि डेफिनेटली 27 अप्रैल 2022 को जब इनके रिजल्ट आएंगे तो उस वीक के लिए डेफिनेटली एक अपमूव दिखा देगा। तो ऑल डिपेंड्स कि आज की क्लोजिंग क्या होती है, क्योंकि इसी हफ्ते अगर आप देख रहे हैं ये जो इस पूरे वीक की कैंडल है, इस वीक में इसने 242 को एक बार ब्रीच भी किया है, यानी कि इंट्रा वीक हम लोग बात करें तो यहां पर आप देखेंगे लोअर वीक जो है 242 को ब्रीच करते हुए नजर आई थी, बट आज के फाइनल मूव के अकॉर्डिंग इस वक्त 246 के ऊपर इसका प्राइस है और अगर ये क्लोजिंग इसके ऊपर देता है तो डेफिनेटली हम लोग एक पॉजिटिव साइन में क्लोज होते हुए दिखाई देंगे। और एक पॉइंट यहां पर आपको ऑब्जर्व करना चाहिए, आरएसआई जो है वीकली चार्ट्स के ऊपर 65 के लेवल्स पर है। फाइन, 65 के लेवल्स पर है और 65 के लेवल्स बुरे लेवल्स नहीं होते हैं, बहुत अच्छे लेवल्स होते हैं, हैवी मोमेंटम दिखाते हैं, बट एक्चुअली में इसकी डायरेक्शन नेगेटिव है। तो इस नेगेटिव डायरेक्शन की वजह से मुझे यहां पर डाउट हो रहा है और साथ ही में पिछले दो हफ्ते के अंदर जो वॉल्यूम है वो बहुत रिड्यूस होते हुए नजर आ रहे हैं, यानी कि बायर्स का सपोर्ट नहीं मिल रहा। अगर स्टॉक प्राइस नीचे जा रहा है तो वो बायर्स यहां पर आकर उसको काउंटर नहीं कर पा रहे इस डोजी कैंडल की वजह से। तो इसलिए ये चीज ऑब्जर्व कीजिएगा जो मैंने यहां पर की पॉइंट्स बताए। 245 के ऊपर अगर रिटेन रहता है आज की तारीख में तो नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन पर यानी कि मंडे को आपको एक पोजीशंस बनाने का मौका मिल सकता है। डेली चार्ट पर मैंने आपको already support, I mean stop loss and target बता दिए, उस तरीके से आप एक ट्रेड ले सकते हैं। बहुत लॉन्ग टर्म की ट्रेड मैं सजेस्ट नहीं करता, फिलहाल पैटर्न को एक बार थोड़ा सा करेक्ट होने दीजिए, तब यहां पर लॉन्ग टर्म का ट्रेड जनरेट होगा। फिलहाल के लिए ये बेस्ट सिचुएशन नजर आ रही है जो मैंने यहां पर आपको डिफाइन करी है इंडियन होटल कंपनी लिमिटेड के बारे में। आई होप ये टेक्निकल पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। बहुत जल्द मिलूंगा अगले वीडियो में, till then thank you, bye bye.